आज की वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूंगी feluda सीरीज़ की अगली कहानी the house of death. तो सुनते हैं कहानी की समरी मेरी यानी गरिमा की आवाज़ में। कहानी की शुरुआत होती है जब एक बच्चा एक पहाड़ के नीचे बैठा भजन गा रहा है। ये जो गांव है जहाँ पर ये बच्चा रहता है, ये काठमांडू से कुछ दूरी पर है। ये बच्चा बहुत सुरीली धुन बजा रहा है, तभी पहाड़ के ऊपर से एक बड़ा सा पत्थर ढुनकता हुआ नीचे आता है और इसका इंस्ट्रूमेंट टूट जाता है। ये बच्चा बिल्कुल बाल बाल बचता है। ये घबराता है, तभी एक और धमाके की आवाज़ आती है और तेज़ी से पहाड़ी पर से एक आदमी फिसलता हुआ नीचे की तरफ आता है। ये बच्चा उस आदमी को देख के बहुत डर जाता है। उसके सर से खून निकल रहा था, उसे काफ़ी चोट आई हुई थी। ये बच्चा भागकर पास में जो लोग थे दिखते हैं उसे, वो कुछ फॉरेनर्स थे, जैसे हिपीज़ होते हैं, वो इसकी मदद करते हैं और उस आदमी को हॉस्पिटल पहुंचाते हैं। वो आदमी बच जाता है। कहानी एकदम नया मोड़ ले लेती है और आ जाती है अब कलकत्ता, जहाँ पर feluda तोपशे के साथ एक कमरे में बैठे हैं और वो लंबे पावर कट से बहुत परेशान हैं। feluda की हॉबी है कि वो रात में सोते समय कोई ना कोई किताब अवश्य पढ़ते हैं, लेकिन इतने लंबे पावर कट्स और इतनी भयंकर गर्मी के कारण वो रात में कोई भी किताब नहीं पढ़ पा रहे। उनके जो दोस्त हैं लाल मोहन बाबू, जो कि एक राइटर हैं, उन्हें भी अपनी एक कहानी जल्द से जल्द समाप्त करनी है, लेकिन पावर कट्स ने उन्हें भी परेशान कर रखा है। तब feluda और लाल मोहन बाबू मिलकर एक प्रोग्राम बनाते हैं कि क्यों ना वो जगन्नाथपुरी चलें। पुरी के किनारे अच्छा मौसम रहेगा और उड़ीसा में काफ़ी बिजली भी बनती है, जिससे वहाँ पावर कट्स की प्रॉब्लम नहीं होती है। ट्रेन के टिकट्स हो जाते हैं और feluda लाल मोहन बाबू के साथ और तोपशी के साथ पुरी पहुँच जाते हैं। वहाँ पर लाल मोहन बाबू के एक दोस्त थे जिनका एक काफ़ी अच्छा फाइव स्टार होटल था, वहीं पर ये तीनों रुक जाते हैं। पुरी का मौसम बहुत ही अच्छा था और ये तीनों वहाँ पे जाके खूब एंजॉय करते हैं। feluda जब तोपशे के साथ ट्रेन से आ रहे थे, तब ट्रेन में उनका एक सहयात्री था जिसने बहुत सारा सोना पहना हुआ था। उसने सोने की घड़ी, काफ़ी महंगी अंगूठियाँ, यहाँ तक कि उसका सिगरेट का केस भी सोने का था। feluda बोलते हैं उनसे, लाल मोहन बाबू से, कि अवश्य ही आदमी काफ़ी अमीर लग रहा है। तब लाल मोहन बाबू सोचते हैं कि उन्हें उस आदमी का नाम अवश्य पूछना चाहिए था। feluda दिमाग के बहुत तेज़ हैं, वो फट से जाकर रजिस्ट्रेशन का जो चार्ट लगा था उस पर से उसका नाम देख लेते हैं। इसका नाम होता है मिस्टर हिंगोरानी। ये जो मिस्टर हिंगोरानी है ये काफ़ी अमीर हैं और कहानी में इनका आगे काफ़ी महत्व है। छोटी सी ये इनकी मुलाकात आगे जाके क्या रंग लाएगी ये तो हमें कहानी सुनने पे ही मालूम पड़ेगा।
Feluda ने लाल मोहन बाबू को एक बहुत ही अच्छा आइडिया दिया है किताब लिखने का कि वो मिस्ट्री थ्रिलर में थोड़ी सुपर नेचुरल पार्ट्स की भी बात करें। ऐसा करने से लोगों का इंटरेस्ट और ज़्यादा जागृत होगा और लाल मोहन बाबू को उनका ये आइडिया बहुत पसंद भी आया है। जिस तरह से लाल मोहन बाबू अपनी कहानी में एक सुपर नेचुरल ट्विस्ट दे रहे हैं, उसी तरह का ट्विस्ट हमें the house of death इस कहानी में भी देखने को मिलेगा। कहानी आगे बढ़ती है और Feluda, तोपेश और लाल मोहन बाबू जगन्नाथपुरी के जो बीच हैं उस पर ठंडी ठंडी हवा का आनंद ले रहे थे। तभी उन्हें वहाँ पर जो रेत थी उस पर कुछ फुट स्टेप्स दिखाई देते हैं जो थोड़े अलग थे। उसमें दो पैरों के साथ एक अलग से डंडी का भी निशान आ रहा था, जैसे कोई हाथ में डंडा पकड़ के चलता हो। इन लोग इस बात को काफ़ी डिस्कस करते हैं कि वो आदमी लेफ़्ट हैंडर होगा, लेकिन फिर उनकी खोज शुरू होती है कि आखिर ऐसा कौन इंसान है यहाँ पर जो ऐसे छड़ी लेकर चलता है। तभी वहाँ पर श्याम लाल नाम के एक आदमी आते हैं। श्याम लाल एक व्यापारी हैं और होटल में वो लाल मोहन बाबू के साथ कमरे में ठहरे हुए हैं। एक कमरे में Feluda और तोपेश रहते हैं और दूसरे कमरे में श्याम लाल लाल मोहन बाबू के साथ रहते हैं। वो लाल मोहन बाबू से कहीं जाने का टाइम फिक्स कर रहे हैं। Feluda को ये बात नहीं पता कि वो दोनों कहाँ जा रहे हैं। तभी बहुत ही एक्साइटेड होकर लाल मोहन बाबू Feluda को बताते हैं कि यहाँ से कुछ दूरी पर ही एक घर है जहाँ पर एक एस्ट्रोलॉजर रहते हैं। वो जो एस्ट्रोलॉजर हैं, जो ज्योतिषाचार्य हैं, उनके पास बहुत ही सुपर नेचुरल पावर्स हैं। वो किसी के भी माथे पर, जहाँ पे तीसरी आँख होने का ऐसे विवरण दिया जाता है, वहाँ पर अगर अपनी उंगली रखते हैं तो उसके भूत और भविष्य के बारे में काफ़ी कुछ सच सच बता देते हैं। मिस्टर श्यामलाल जो थे वो भी उन एस्ट्रोलॉजर से मिलने गए थे और अब लाल मोहन बाबू बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हैं कि वो भी उनसे मिलने जाएंगे। जब Feluda, तोपेश, लाल मोहन बाबू और श्यामलाल शाम को यहाँ जाते हैं एस्ट्रोलॉजर से मिलने, तो वो देखते हैं कि उसी बिल्डिंग में, जिस बिल्डिंग में एस्ट्रोलॉजर रहते थे, वो तीन फ्लोर की बिल्डिंग थी, उसी बिल्डिंग के बगल में एक बहुत ही खंडहर जैसी बिल्डिंग है, टूटी फूटी। यही बिल्डिंग आगे जाके the house of death कहलाएगी। उस बिल्डिंग को देखते ही एक नकारात्मक ऊर्जा अपने अंदर लगने लगती है। उस बिल्डिंग के बगल में ही वह बिल्डिंग है, इसका नाम है सागरिका। ये बिल्डिंग जो है, यहाँ पर ऊपर के माले पर इस बिल्डिंग के ओनर रहते हैं, जिनका नाम डी जी सेन है। डी जी सेन भी बहुत ही आकर्षक व्यक्तित्व के आदमी हैं।
ये ज़्यादा किसी से मिलते जुलते नहीं हैं। इनका एक बेटा, एक बहू है जो इनसे मिलने भी अब बहुत कम आता है। छः महीने पहले तक ये बिल्कुल फिट थे, लेकिन कुछ दिनों से इनके पैरों में गाउट की प्रॉब्लम हो गई है, जिसकी वजह से इन्हें चलने में बहुत परेशानी हो रही है। लेकिन इनके बारे में इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये भारत की बहुत पुरानी जो प्रतिलिपियाँ होती हैं, मैन्युस्क्रिप्ट्स होती हैं, वो दो मैन्युस्क्रिप्ट्स इनके पास हैं। वो शायद ट्वेल्थ सेंचुरी की मैन्युस्क्रिप्ट्स हैं। Feluda को जब ये बात मालूम होती है तो एस्ट्रोलॉजर से ज़्यादा इंटरेस्ट तो उन्हें डीजी सेन से मिलने में आता है कि काश वो किसी तरह डीजी सेन से मिलके वो पुरानी जो मैन्युस्क्रिप्ट्स हैं उनको देख सकें। इधर श्याम लाल बाबू, लाल मोहन बाबू के साथ वो जो एस्ट्रोलॉजर हैं उनका नाम है लक्ष्मण भट्टाचार्य, उनसे मिलने चले जाते हैं और जब वो मिलकर वापस आते हैं तो लाल मोहन बाबू तो बहुत ही एक्साइटेड हैं। वो Feluda से कहते हैं कि ये जो लक्ष्मण भट्टाचार्य हैं, जो ज्योतिषाचार्य हैं, ये बहुत ज़्यादा जानते हैं उनके बारे में। जैसे ही उन्होंने उसके सर पे हाथ रखा, उसके बारे में बहुत कुछ बताया, साथ ही Feluda के बारे में कुछ बहुत उन्हें बताया। लाल मोहन बाबू से कहा कि आपके एक दोस्त हैं जो बहुत ही तीव्र बुद्धि के आदमी हैं और उनकी दोस्ती आपके लिए बहुत ही अच्छी रहेगी आगे जाने पर। Feluda लाल मोहन बाबू की बातें सुनकर भी बहुत उत्साहित नहीं होते, क्योंकि उनका इस तरह की जो भविष्यवाणी होती है या ज्योतिषी होते हैं उनमें ज़्यादा विश्वास नहीं है। उनका तो इंटरेस्ट जगा है डीजी सेन में। काश किसी तरह वो उनसे मिलकर वो पुरानी प्रतिलिपियाँ देख सकें। वो श्यामलाल बाबू से कहते हैं कि क्या किसी तरह वह उनकी मीटिंग अरेंज कर सकते हैं। श्यामलाल बाबू कहते हैं कि हाँ, वो कोशिश ज़रूर करेंगे। डीजी सेन का एक असिस्टेंट है, वो उनसे बात करके अगर उनकी मीटिंग फ़िक्स करा पाएंगे तो वह अवश्य फिक्स कराएंगे। अगले दिन Feluda श्यामलाल बाबू के साथ बिज़ी होते हैं कि किसी तरह वो डीजी सेन से मिल लें। इधर तोपेश लाल मोहन बाबू के साथ समुद्र किनारे घूमने जाता है, लेकिन वहाँ पर एक दुर्घटना घटती है। तोपेश के पैर के नीचे कुछ अजीब सी चीज़ आती है और वहीं बीच पे वो गिर जाता है। वो जब उठता है तो देखता है वहाँ पर एक आदमी की लाश थी। उस आदमी को गोली मार के उसकी हत्या की गई थी। आगे की तफ्तीश में मालूम पड़ता है कि उसके पास से ऑल इंडिया टैक्सी परमिट का एक आ, मिला था स्लिप। इससे लगता है कि वो शायद टैक्सी ड्राइवर था, लेकिन एक टैक्सी ड्राइवर का खून इस तरह से जगन्नाथपुरी के बीच पे वो भी गोली मार के क्यों किया जाएगा। लाल मोहन बाबू चाहते हैं कि Feluda इसकी इन्वेस्टिगेशन करें, लेकिन Feluda को किसी ने अपॉइंट नहीं किया है इस मर्डर को इन्वेस्टिगेट करने के लिए। इससे वो इससे दूर ही रहते हैं और पुलिस इसमें अपनी इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ाती रहती है। अगले दिन Feluda बहुत ही उत्साहित होकर डीजी सेन से मिलने जाते हैं। डीजी सेन का पूरा नाम दुर्गा गति सेन है।
उनके जो पिता थे वो भी बहुत ही अमीर व्यक्ति थे, उनका परफ्यूम का काम था, लेकिन उनके कोई भी बेटे जो थे वो इस परफ्यूम के काम को आगे नहीं बढ़ाते। और अब डीजी सेन इस घर में जो उनका पुश्तैनी मकान है पुरी में रहते हैं। उनकी पत्नी बहुत पहले ही मर चुकी हैं और उनका एक बेटा बहू है जो अब उनसे ज़्यादा मिलने नहीं आता, वो अकेले ही रहते हैं। Feluda देखते हैं कि उनकी जो कमरा है डीजी सेन का, वहाँ पे कई मेडिसिन्स रखी हुई हैं। उनका सेक्रेटरी बताता है Feluda को कि जो नीचे एस्ट्रोलॉजर रहते हैं किराए पे, लक्ष्मण भट्टाचार्य, यही इलाज कर रहे हैं डीजी सेन का, उन्हें गाउट हो गया है। तो Feluda ये देख के चौंकते हैं कि जो दवाइयाँ वहाँ रखी थीं, Feluda को थोड़ा बहुत दवाइयों का भी ज्ञान है, वो देखते हैं कि दवाइयाँ गाउट की नहीं थीं, इसीलिए उनको डीजी सेन पे थोड़ा शक होना शुरू हो जाता है। डीजी सेन Feluda के आग्रह करने पर अपने नौकर को बुलाते हैं और एक अलमारी में से वो मैन्युस्क्रिप्ट निकालने के लिए कहते हैं। वो मैन्युस्क्रिप्ट जो थीं वो बारहवीं शताब्दी की थीं। वो दो मैन्युस्क्रिप्ट थीं जो लकड़ी पर कागज़ के अंदर लिख के बड़े अच्छे से फोल्ड की हुई थी और ऊपर से सिल्क का कपड़ा उसके ऊपर चढ़ा हुआ था। लकड़ी काफ़ी मोटी और भारी थी, जिससे वो मैन्युस्क्रिप्ट जो थी वो बहुत ही सेफली रखी गई थी। एक जो मैन्युस्क्रिप्ट थी उसका नाम था अष्टदजा सहस्रिका और दूसरी मैन्युस्क्रिप्ट का नाम था प्रज्ञा प्रमिता। ये दोनों ही मैन्युस्क्रिप्ट संस्कृत भाषा में लिखी गई थी बारहवीं शताब्दी में। Feluda जब ये मैन्युस्क्रिप्ट को देखते हैं तो वो बहुत ही खुश हो जाते हैं। पाम लीफ पर लिखी हुई मैन्युस्क्रिप्ट उन्हें बहुत ही मोहित करती हैं। वो पूछते हैं डीजी सेन से कि इसकी कीमत क्या होगी। डीजी सेन कहते हैं कि वो कोई व्यापारी नहीं है, ये जो हैं प्रतिलिपियाँ ये उनकी जान है, ये कभी भी इस प्रतिलिपि को किसी को भी नहीं बेचेंगे, चाहे उन्हें कोई कितनी भी बड़ी कीमत क्यों ना दे। Feluda डीजी सेन से मिलके जब बाहर निकलते हैं तो फिर से वही पुरानी बिल्डिंग सामने आ जाती है जिसको वो house of death भी कहते थे। उस बिल्डिंग का नाम था भुजंग निवास। वो लग रहा था बिल्डिंग जैसे रेत में धंसती जा रही है। शायद सालों पहले उसमें कोई रहता हो, लेकिन अब तो ऐसा प्रतीत होता था कि उसमें कोई भी नहीं जाता। Feluda जब गए थे डीजी सेन से मिलने तो वो उनके बेटे के बारे में उनसे पूछते हैं कि उनका जो बेटा है, बहू है, वो कहाँ पर रहते हैं। तो डीजी सेन बहुत ही अजीब सी निगाहों से Feluda को देखने लगते हैं और कहते हैं उन्हें याद नहीं कि कोई उनका बेटा भी है। Feluda इस बात पे बहुत चिंतित थे। वो बार बार ये बात दोहराते हैं कि ये कैसे संभव था कि कोई आदमी अपने बेटे के बारे में ही भूल जाए। और वो दवाइयाँ, उस दवाइयों में एक दवाई थी जिसका नाम था डायापिड। उसके बारे में Feluda बार बार सोचते हैं कि वो दवाई गाउट के लिए नहीं थी, तो आखिर उनसे ये क्यों कहा गया ये झूठ कि डीजी सेन को गाउट की परेशानी है, वो चलने फिरने में असक्षम है, इसीलिए वो एक कुर्सी पर बैठे रहते हैं। अगले दिन समुद्र के किनारे Feluda की मुलाकात फिर से उसी अमीर आदमी से होती है जो उन्हें ट्रेन पे मिला था।
मिस्टर हिंगोरानी। वह Feluda से मिलते हैं। उन्होंने वैसे ही साज सज्जा की हुई थी जैसे वो ट्रेन पर उसे मिले थे। Feluda को आ, से वो कहते हैं कि क्या वो डीजी सेन से मिले हैं और क्या वो मैनुस्क्रिप्ट्स उन्होंने देखी है। Feluda उन्हें कहते हैं कि हाँ, वो मैनुस्क्रिप्ट्स बिल्कुल असली हैं और वो बारहवीं शताब्दी की लिखी हुई हैं। तब मिस्टर हिंगोरानी कहते हैं कि वो उस मैनुस्क्रिप्ट्स के लिए पच्चीस हज़ार रुपये देने को तैयार हैं। जिस ज़माने में यह कहानी लिखी गई है उस ज़माने में पच्चीस हज़ार रुपये एक खासी बड़ी रकम होती थी। Feluda यह सुन के बहुत चौंक जाते हैं और वो मिस्टर हिंगोरानी से कहते हैं कि डीजी सेन जो हैं वो बिल्कुल भी ये मैनुस्क्रिप्ट्स बेचने के पक्ष में नहीं है, ये उनकी धरोहर है, वो इसे हमेशा संभाल के रखना चाहते हैं। तब हिंगोरानी कहते हैं कि हर चीज़ की कीमत होती है और वो किसी भी कीमत पे चाहेंगे कि ये मैनुस्क्रिप्ट्स उन्हें मिल जाएं। इधर कहानी में एक नया पात्र जुड़ता है, बिलास मजुमदार। ये वही इंसान है जो जब रेत पे चलता है तो एक छड़ी का भी निशान बनता है, इसके पैरों में कुछ प्रॉब्लम है। वह Feluda को बताते हैं कि एक वर्ष पूर्व उनका एक एक्सीडेंट हो गया था जिसकी वजह से उन्हें सिर्फ शारीरिक चोट ही नहीं लगी, मानसिक चोट भी लगी। उनकी याददाश्त काफ़ी हद तक जा चुकी थी और अब धीमे धीमे उनकी याददाश्त कुछ हद तक वापस भी आ रही है। वो बताते हैं कि लगभग एक वर्ष पहले काठमांडू के पास एक छोटे से गांव में ऊपर पहाड़ से उन्हें नीचे धक्का दे दिया गया था, लेकिन उन्हें बिल्कुल भी याद नहीं है कि वो धक्का उन्हें किसने दिया था। इस पर लाल मोहन बाबू कहते हैं कि क्यों ना वो उस एस्ट्रोलॉजर लक्ष्मण मजुमदार से मिले, वो उनके माथे पर हाथ रखते ही बता देंगे कि उनके भूत में क्या हुआ था, किसने उन्हें मारने की कोशिश की थी। तब बिलास मजुमदार के बारे में एक बहुत ही पिक्यूलियर बात बताई जाती है कि उनके माथे के बीचों बीच एक बड़ा सा मस्सा है। जब एकदम वहीं पर वो मस्सा है जहाँ पर तीसरी आँख होती है, पीनियल ग्लैंड कहा जाता है। ये सारे मिलकर लक्ष्मण भट्टाचार्य के पास जाते हैं। उस समय लक्ष्मण भट्टाचार्य कुछ लिखने में बहुत ही मशरूफ़ थे और काफ़ी कागज़ और फाइल्स उनके कमरे में फैली हुई थी। जैसे ही ये सारे जाते हैं और बोलते हैं कि आ, इनको बिलास मजुमदार को कुछ पूछना है, तो वो अप्रत्याशित रूप से जल्दी से बिलास मजुमदार को बिस्तर पर बैठा के तुरंत अपनी उंगली उनके मस्से पे रखते हैं और उनके बारे में बताने लगते हैं। वो बताते हैं कि एक वर्ष पूर्व इनका एक बहुत ही बड़ा एक्सीडेंट हुआ था जिसमें इन्हें मर जाना चाहिए था, लेकिन भगवान की, ईश्वर की बहुत कृपा है कि इन्हें सिर्फ कुछ चोटें ही आके रह गईं। वो चोटें भी गंभीर थीं, इनकी कई हड्डियाँ टूटी थीं, इनके दिमाग पे भी बहुत असर हुआ था। तब इनसे पूछते हैं बिलास मजुमदार कि किसने उन्हें धक्का दिया था, तो लक्ष्मण भट्टाचार्य कहते हैं कि ये बात वो नहीं देख सकते और अगर देख भी सकते होते तो शायद वो बात नहीं बता सकते हैं, क्योंकि वो वही बता सकते हैं खाली जो उन्हें साफ साफ दिख रहा है। वो मन घड़ंत बातें अगर करेंगे तो शायद ये शक्ति जो उनके पास है ये उनके पास से छिन जाएगी।
बिलास मजुमदार जब वो उस एस्ट्रोलॉजर से मिलकर आते हैं तो वो बहुत ही हल्का महसूस कर रहे हैं और वो Feluda को बताते हैं कि उन्हें अब काफ़ी अब बीती यादें भी वापस आ रही हैं। उन्हें कुछ कुछ याद आ रहा है कि उनके साथ क्या हुआ था। वो बताते हैं कि वो एक वर्ष पूर्व काठमांडू गए थे। उन्हें भी पुरानी मैनस्क्रिप्ट्स ढूँढने में और ये सब एंटिक सामान खरीदने का बहुत शौक़ था। उनके होटल के जो कमरे थे उसमें एक अजीब बात थी कि एक ही चाबी से कोई भी रूम खुल सकता था और सारे रूम देखने में बिल्कुल एक जैसे थे। इसीलिए गलती से वो अपने नेबर के रूम में एक दिन एंट्री ले लेते हैं। वो नेबर और कोई नहीं था, डी जी सेन थे। वो वहाँ पर कुछ अमेरिकन से बैठे बातें कर रहे थे और सिल्क के कपड़े में लिपटा हुआ कुछ उनके हाथ में था। जैसे डीजी सेन देखते हैं बिलास मजुमदार को, वो उन्हें बहुत गुस्से से देखते हैं। बिलास मजुमदार उनसे सॉरी बोलते हैं कि वो गलती से उनके रूम में आ गए और तुरंत वहाँ से निकल जाते हैं। फिर बिलास मजुमदार कहते हैं कि इसके बाद उन्हें कुछ नहीं याद। उनकी जब आँख खुली तो वो देखे कि वो एक पहाड़ से नीचे गिरते जा रहे हैं और उसके बाद अस्पताल में ही उनकी आँखें खुली। शायद डीजी सेन ही वो आदमी थे जिन्होंने कुछ गलत करने का प्रयास किया। शायद वो मैनस्क्रिप्ट्स को स्मगल करते थे। बिलास मजुमदार ने उन्हें देख लिया और इसीलिए उन्हें धक्का दे के मारने का प्रयास किया। इस पर लाल मोहन बाबू बहुत आपे से बाहर हो जाते हैं, उन्हें बहुत गुस्सा आता है डीजी सेन पे और वो बिलास मजुमदार से कहते हैं कि क्यों ना एक बार वो डीजी सेन से जाकर मिलें। जब डीजी सेन देखेंगे कि जिसको मारने का प्रयास उन्होंने किया था वो तो अभी भी ज़िंदा है, तो वो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाएंगे और शायद इस परेशानी में वो कुछ ऐसी हरकत करेंगे जिससे हम उन्हें पकड़ सकें। कहे अनुसार बिलास मजुमदार अकेले ही डीजी सेन से मिलने चले भी जाते हैं और जब वो वहाँ से लौटते हैं तो वो कहते हैं कि डीजी सेन ने उन्हें तुरंत पहचान लिया और उनके चेहरे पे हवाइयाँ उड़ रही थीं। Feluda को जब ये बात मालूम पड़ती है तब वो सोचते हैं कि वो भी अगले दिन डीजी सेन से मिलने अवश्य जाएंगे। लेकिन इससे पहले कि Feluda उनसे मिलने जाते, उन्हें मालूम पड़ता है कि उनकी वो जो मैनस्क्रिप्ट थी, दो मैनस्क्रिप्ट, उसमें से एक मैनस्क्रिप्ट चोरी हो गई है। इतनी बड़ी खबर पूरी पुरी में सनसनी की तरह फैल जाती है क्योंकि कई लोग थे जो वो मैनस्क्रिप्ट्स उनसे ख़रीदना चाहते थे। Feluda तुरंत डीजी सेन से मिलने जाते हैं, लेकिन डीजी सेन जो थे वो अपने होशो हवास में नहीं थे। वो ऐसे पड़े सो रहे थे जैसे उन्होंने कोई नींद की गोली खा ली हो। तभी उस Feluda को मालूम पड़ता है कि जो डीजी सेन का सेक्रेटरी था, जो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट था, उनका बिल्कुल दाहिना हाथ था, वो कहीं पर है ही नहीं, वो वहाँ से गायब है। सबका शक होता है कि उसी सेक्रेटरी ने वह मैनुस्क्रिप्ट चुरा के शायद मिस्टर हिंगोरानी को बेच दी है। Feluda का पूरा शक मिस्टर हिंगोरानी पे जाता है क्योंकि वह वो मैनुस्क्रिप्ट खरीदने के लिए बहुत इंटरेस्टेड थे।
वो हिंगोरानी पे तीखी निगाह रखने लगते हैं, लेकिन हिंगोरानी ऐसा कुछ भी बर्ताव नहीं कर रहे थे जिससे Feluda को उन पर शक जाए। अब Feluda का दिमाग दूसरी तरफ जाता है कि अगर हिंगोरानी ने वह नहीं खरीदा तो फिर कौन हो सकता है। अब उनकी एक नई थ्योरी निकल के आती है कि शायद डीजी सेन ने ही जब बिलास मजुमदार को देखा तो उन्हें अपना गिल्ट याद आया, उन्हें याद आया कि बिलास मजुमदार अभी जिंदा है, वो उस मैन्युस्क्रिप्ट के बारे में जानता है, शायद वो मैन्युस्क्रिप्ट नकली है, शायद उन्होंने वह मैन्युस्क्रिप्ट उन अमेरिकन से खरीदी थी, वो शायद चोरी की भी हो सकती है। इसीलिए जल्द से जल्द डीजी सेन उस मैन्युस्क्रिप्ट से छुटकारा पाना चाहते थे और उन्होंने ही मिस्टर हिंगोरानी को या किसी और को वह मैन्युस्क्रिप्ट ऊंचे दामों पे बेच दी और अब वो या झूठ बोल रहे हैं कि वह मैन्युस्क्रिप्ट चोरी हो चुकी है, जिससे किसी को उन पर शक ना हो कि आखिर वो मैन्युस्क्रिप्ट चोरी की थी या इलीगल थी और वो मैन्युस्क्रिप्ट कहाँ चली गई। इधर ये सारी कन्फ्यूजन हो रही थी, इसी बीच डीजी सेन का बेटा महिम सेन उनसे मिलने आ जाता है। महिम सेन को देख के Feluda बहुत ही ज़्यादा उत्साहित होते हैं कि काश अब कोई गुत्थी सुलझ पाएगी। महिम सेन बताता है कि उसके पिता बिल्कुल ठीक थे, लेकिन पिछले वर्ष ही वो काठमांडू घूमने गए थे और जब से वहाँ से आए हैं वो बहुत ही अलग सा बर्ताव कर रहे हैं। वो ये तक कहते हैं कि वह अपने बेटे महिम सेन को पहचानते नहीं हैं। हालांकि पहले महिम सेन और उनके पिता का बहुत ही अच्छा रिश्ता हुआ करता था। अगली रात Feluda अकेले ही समुद्र के किनारे घूमने निकल जाते हैं और काफ़ी देर तक जब वो नहीं लौटते तो तोपेश और लाल मोहन बाबू परेशान होकर उन्हें ढूंढने निकलते हैं, लेकिन Feluda का कहीं भी नामो निशान नहीं था। लाल मोहन बाबू अपना टॉर्च जला के उन्हें इधर उधर ढूंढ रहे थे। तभी कुछ देख के लाल मोहन बाबू के हाथ से वो टॉर्च वहीं रेत पे गिर जाता है। एक हिलती डुलती आकृति उन्हें दिखाई देती है जो उठ के अचानक से बैठ जाती है। वो और कोई नहीं, वह Feluda थे। Feluda पर किसी ने प्रहार किया था, उनके सर पे किसी ने बहुत तेज ब्लंट ऑब्जेक्ट से उन्हें मारा था और उनके सर से काफ़ी खून बह रहा था। Feluda को जब डॉक्टर के पास ले जाते हैं तब Feluda को बहुत आश्चर्य होता है यह जानकर कि जो खून उनके माथे पे लगा है दरअसल वो उनका खून नहीं है। Feluda को जो चोट आई थी उसमें उनका सर नहीं फटा था, तो ये खून कहाँ से आया उनके सर पे। Feluda अब दिन रात बस चुपचाप कुछ सोचते रहते हैं। अगले दिन वो कहते हैं तोपेश से और लाल मोहन बाबू से कि आज रात के लिए वो तैयार रहें, वो लोग पकड़ लेंगे उन कल्प्रिट्स को जिसने ऐसा किया था। और अगले ही दिन वो दोपहर के समय में वहीं जाते हैं उसी बिल्डिंग में, भुजंग निवास में, जिसे house of death कहा जाता था, क्योंकि Feluda को वहाँ पर जो नीचे भुजंग निवास था उसकी ज़मीन पर कुछ जूतों के निशान दिखे थे। अगर वो बिल्डिंग अबेंडन पड़ी थी, कई सालों से वहाँ कोई आता नहीं था, तो फिर जूतों के निशान कैसे थे? Feluda, तोपेश और लाल मोहन बाबू उस बिल्डिंग में ऊपर जाते हैं। लाल मोहन बाबू बहुत घबरा रहे थे क्योंकि उन्हें इस बिल्डिंग से हमेशा ही निगेटिव वाइब्स आती थी। जब वो लोग दरवाज़ा खोल के अंदर जाते हैं तो वह देख के चौंक जाते हैं कि वहाँ पर जो सेक्रेटरी था डीजी सेन का, वो मृत अवस्था में पड़ा था। साथ ही उसका जितना भी सामान था वो बंधा हुआ वहीं पे रखा था। तुरंत पुलिस को खबर दी जाती है और इस खून की भी इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हो जाती है। Feluda तोपेश से कहता है कि आज की रात जो है वो बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल है, क्योंकि आज रात बहुत बड़ा कुछ घटने वाला है। उस रात को Feluda, तोपेश और लाल मोहन बाबू वहीं समुद्र के किनारे छोटे छोटे कॉटेज टाइप के बने रहते हैं जहाँ लोग बैठते हैं, उसी के अंदर छुप जाते हैं और सागारिका मेंशन जहाँ पर डीजी सेन रहते थे वहाँ बहुत ध्यान से देखने लगते हैं। बहुत ध्यान से देखने पर उन्हें एक आदमी निकलता उस बिल्डिंग से दिखाई देता है। थोड़ी ही देर बाद एक और आदमी वहाँ पर आता है और ये दोनों आदमी मिलकर उस भुजंग निवास के अंदर जाने लगते हैं। इतनी देर में ही लाल मोहन बाबू के हाथ से वो जलती हुई टॉर्च नीचे गिर जाती है, जिससे ये दोनों आदमी दो दिशाओं में भागने लगते हैं। Feluda एक आदमी को पकड़ते हैं और तोपेश से कहते हैं कि दूसरे को पकड़ो। ये दोनों आदमी पकड़े जाते हैं। इसमें से एक तो होते हैं वो एस्ट्रोलॉजर जो वहाँ पर रहते थे नीचे, लक्ष्मण भट्टाचार्य, और दूसरा और कोई नहीं बल्कि बिलास मजुमदार था, जो सालों एक साल पहले वो पहाड़ से नीचे गिर गया था, जिसके पैर में चोट आई थी। तभी वहाँ पर पुलिस भी निकल आती है। Feluda ने पुलिस को भी इन्फॉर्म कर दिया था कि आज रात कुछ बहुत ही अलग होने वाला है, शायद हम जो मेन कल्प्रिट्स हैं उनको पकड़ लेंगे। बिलास मजुमदार और वो जो उनका एस्ट्रोलॉजर था लक्ष्मण भट्टाचार्य, ये दोनों पुलिस की जकड़ में थे और दोनों अपनी अपनी कहानी बताते हैं। Feluda बताते हैं कि दरअसल बिलास मजुमदार एक नकली नाम लेके एक फ्रॉड आइडेंटिटी वाला आदमी है। इसका असली नाम है मिस्टर सरकार। एक वर्ष पहले बिलास मजुमदार नाम का कोई शख्स था जो पहाड़ों से नीचे गिरा था। सचमुच में वो नीचे गिरा था और वो हॉस्पिटलाइज हुआ था। उसके पैरों में काफ़ी चोट आई थी, दिमाग में भी चोट आई थी और ये बात इस आदमी ने अच्छे से पता कर ली थी कि काठमांडू के पास एक गांव है जहां पर ऐसे किसी आदमी का एक्सीडेंट हुआ है और उसके माथे पर आइडेंटिटी मार्क की तरह एक मस्सा है। इसने एक नकली मस्सा लेके अपने सर पे लगा लिया था, अपना नाम बिलास मजुमदार रख लिया था कि कोई अगर इसके बारे में तहकीकात भी करेगा तो वो पता नहीं लगा पाएगा कि ये गलत आदमी है।
उधर डीजी सेन जो थे, जब वो काठमांडू गए थे तो उनके साथ भी एक विचित्र घटना हुई थी। दरअसल डीजी सेन गलती से दूसरे कमरे में चले गए थे जहाँ पर ये मिस्टर सरकार बैठा था। मिस्टर सरकार जो था ये नकली मैन्युस्क्रिप्ट्स का काम करता था। वो जो हॉन्टेड बिल्डिंग इन्हें लगती थी जिसे house of death कहते थे, वहीं पर ये सारा इलीगल काम चुपचाप से होता था और इनका पार्टनर इन क्राइम था वो एस्ट्रोलॉजर लक्ष्मण भट्टाचार्य। वहाँ से पुलिस को बहुत सारे लकड़ी के टुकड़े और पुराने पाम लीव्स, कागज़ ऐसे मिलते हैं जिससे हूबहू पुरानी मैन्युस्क्रिप्ट्स जैसा लुक देकर बनाया जाता था और ये लोग दूसरों को बेवकूफ़ बना के इन मैन्युस्क्रिप्ट्स को बेचते थे। लेकिन मिस्टर हिंगोरानी जो थे उन्हें बहुत आइडिया था, उन्हें बेवकूफ़ बनाना आसान नहीं था। जैसे ही लक्ष्मण भट्टाचार्य और बिलास मजुमदार को ये बात मालूम पड़ी कि हिंगोरानी इस मैन्युस्क्रिप्ट्स के लिए मुंह मांगे दाम देने वाला है, उसी दिन से ये दोनों पीछे लग गए किसी तरह मैन्युस्क्रिप्ट चुराने के लिए। उन्हें चोरी करते हुए शायद उनका जो असिस्टेंट था उसने देख लिया, इसीलिए वो भी मौत के घाट उतार दिया गया। डीजी सेन बताते हैं कि जब वो काठमांडू गए थे और वो गलती से मिस्टर सरकार के रूम में एंटर कर गए थे, तब वो उन्होंने देखा था कि कुछ अमेरिकन्स को ये कुछ मैन्युस्क्रिप्ट्स बेच रहे हैं। ये उस समय ये बात समझ नहीं पाए थे। वो सॉरी बोल के तुरंत उस कमरे से बाहर आए थे। उन्होंने अपने कमरे में आके पानी पिया था, लेकिन उस पानी में कोई ऐसी दवाई मिला दी गई थी जिससे डीजी सेन बेहोश हो गए थे और उन्हें पहाड़ से धक्का दे के नीचे उसी तरह फेंक दिया गया था जैसे कभी बिलास मजुमदार को फेंका गया था। डीजी सेन इसकी वजह से अपनी याददाश्त खो चुके थे। उनका जो पैर था उसमें गाउट की प्रॉब्लम नहीं थी, उनका पैर टूट चुका था और उसकी जगह नकली पैर लगाया गया था। लेकिन वो नहीं जानते थे कि कोई भी देखे और उनका मजाक बनाए कि इनका एक पैर नकली है, इसीलिए वो सबसे यही कहते थे कि उन्हें गाउट है और वो चल नहीं पाते। शायद इसी वजह से वो अपने बेटे को भी नहीं पहचान पा रहे थे क्योंकि उनकी याददाश्त चली गई थी। और वो दवाई डायापिड जिसको देख के Feluda बहुत चौंके थे, वो दरअसल याददाश्त वापस लाने की दवाई थी। इस दवाई की वजह से ही Feluda को शक हो गया था कि हो ना हो डीजी सेन की याददाश्त चली गई होगी, लेकिन किस वजह से ये उन्हें पता लगाना था। डीजी सेन को जिस गाड़ी में ये जो मिस्टर सरकार था ये जंगलों में लेकर गया होगा और पहाड़ पर से धक्का दिया होगा, वो ड्राइवर जो था वो शायद सरकार को बाद में ब्लैकमेल करने लगा। इसीलिए जगन्नाथपुरी में उस ड्राइवर को भी गोली मार के उसकी हत्या कर दी गई थी और वही उसकी लाश समुद्र के किनारे मिली थी, जिसके पास ऑल इंडिया टैक्सी चलाने का परमिट था। इस तरह मिस्टर सरकार ने दो खून किए थे, पुरानी मैन्युस्क्रिप्ट्स भी चुराई थी। लेकिन अब सवाल ये था कि आखिर Feluda को कैसे मालूम पड़ गया कि उस रात कुछ विशेष होने वाला है और जो चोर है वो फिर से यहाँ पर इकट्ठा होंगे, क्योंकि Feluda को जिस चीज़ से कस के मारा गया था वो उन दो मैन्युस्क्रिप्ट्स में से एक मैन्युस्क्रिप्ट ही थी।
जब ये मिस्टर सरकार, जो बिलास मजुमदार के नाम से वहाँ रह रहे थे, उसने डीजी सेन की अलमारी में से वो मैनुस्क्रिप्ट चुराई थी और शायद उसने डीजी सेन को फिर से कुछ पानी में मिला के ऐसा पिला दिया था जिससे वो गहरे नींद में सो रहे थे। जब Feluda अगले दिन उनसे मिलने गए थे तब तक वो सो के नहीं उठे थे। लेकिन जब वो चोरी करके मिस्टर सरकार वहाँ से निकल रहा था, तब डीजी सेन के सेक्रेटरी ने, जो कि बिल्कुल ईमानदार था, उसने देखा कि वो किस तरह उनकी चोरी कर रहा है। तब सरकार के हाथ में और कुछ नहीं था, इसलिए उसने उस लकड़ी की मजबूत मैनुस्क्रिप्ट से ही उस सेक्रेटरी के सर पे बहुत ज़ोरदार वार किया और उसके बॉडी को उठा के उसी house of death में छिपा दिया। साथ ही उसका सामान भी बांध के वहाँ से ले आए, जिससे लोगों को लगे कि सेक्रेटरी ने चोरी की और अपना सामान लेके वहाँ से भाग गया है। अब ये सरकार वो मैनुस्क्रिप्ट हाथ में लिए तेज़ी से मिस्टर हिंगोरानी के पास जा रहे थे कि वह मैनुस्क्रिप्ट उन्हें बेच देंगे, लेकिन रास्ते में उन्हें Feluda मिल गए। सरकार अब डर गया, वो समझ गया कि Feluda तो देखते ही समझ जाएगा कि उसने चोरी की है, वो उसे पुलिस को पकड़ा देगा। इसलिए उसने फिर से वह मैनुस्क्रिप्ट उठाई और Feluda को मारी, लेकिन शायद ये करते हुए वह मैनुस्क्रिप्ट उसके हाथ से छूट गई और वहीं समुद्र में गिर गई। उसने ढूंढने का बहुत प्रयास किया, लेकिन वह मैनुस्क्रिप्ट उसे नहीं मिली। अब यह मिस्टर हिंगोरानी से वादा कर चुका था कि ये भारी रकम में वह मैनुस्क्रिप्ट उसे बेचेगा। इसीलिए Feluda को यकीन था कि वह मैनुस्क्रिप्ट जो दूसरी वाली है वह उसे चोरी करने रात में ज़रूर आएगा। वो पहली मैनुस्क्रिप्ट जो पानी में गिरी हुई थी, दरअसल वहाँ मछुआरे के बच्चों को मिल गई थी और उन बच्चों ने उसका सिल्क का कागज़ जो कपड़ा चढ़ा हुआ था उसको निकाल के अपने माथे पर एक बैंड की तरह बांध लिया था। जब Feluda ने ये चीज़ देखी कि बच्चे जो है वो सिल्क का स्कार्फ जैसा बांधे घूम रहे हैं, तब उनको समझते देर नहीं लगी कि उसी मैनुस्क्रिप्ट का सिल्क है। वो मछुआरों की बस्ती में गए और दस रुपये दे के वापस से वह मैनुस्क्रिप्ट उनसे ख़रीद ली। वो मैनुस्क्रिप्ट ज़्यादा ख़राब नहीं हो पाई थी क्योंकि वो लकड़ी के अंदर इतने अच्छे से रैप्ड थी कि वो पानी से ज़्यादा ख़राब नहीं हुई थी। वह डीजी सेन को उनकी मैनुस्क्रिप्ट वापस करते हैं और ये सारा राज खुलता है। पुलिस लक्ष्मण भट्टाचार्य जो कि एस्ट्रोलॉजर थे और बिलास मजुमदार के नाम से रहते हुए मिस्टर सरकार जो कि एक कुख्यात चोर था, उसे गिरफ्तार करते हैं और इस तरह से ये कहानी यहीं पे ख़त्म होती है। कहानी थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड थी लेकिन इंटरेस्टिंग थी। आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। कहानी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और जुड़े रहें मेरे चैनल से। Bye for now.